दोस्तों टैनिस में एक से बढ़कर एक रिकॉर्ड अपने नाम करने वाली सानिया आज उन काम्याप खिलाडियों में शुमार की जाती है जिन्होंने कम उम्मर में सफलतका स्वात चका है खैर कहते हैं ना सफलतका स्वात चुने वालों के रास्ते में संकट के कालेवादल होना आम बात है ऐसा ही कुछ भारत्य खिलाडी सानिया मिर्जा के साथ भी हुआ है और आज हम आपको बताएंगे उन से जुड़े ऐसी विवाद जो चर्चा का विशे बनी लेकिन फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी और आगे बढ़ती रही और अगर आप भी जाना चाहते हैं तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक और आपको भी सानिया मिर्जा पसंद है तो इस वीडियो को एक जरूर करें शौर्ट स्कट पहनने पर सवाल यहां दोस्तों भारत्य सम मुलानाओं ने सानिया मिर्जा के शकट पहन कर खेलने पर कुछ सवाल भी खड़े कर दिये थे और साल थी फत्वा भी जारी कर दिया था खैर अब यह तो सोचने वाली बात है कि टैनिस होट में आकर कोई पारंपारिक वेजबुशप में कैसे खेल सकता है लेकिन सानिया न लेकि निज़ी जिन्दगी में भी कुछ ऐसा हुआ जिसके लिए उन्हें आज भी खराइखोटी सुनाई जाती है विवास के शोव मलीक कि पाकिस्तानी है और दूसरा खेलने से इंकार श्टार प्लेयर्जब बीच मन मुटाव और लडाई होना किसी भी खेल में आम बात ह और ऐसे ही एक विवात का शिकार हुई सोनिय मिर्जा जी हाँ दोस्तों भार्टे टैनिस के सबसे बड़े दो सूपरस्टार लेंडर पैस और महिश भूपती की जब लड़ाई हुई और दोनों ने जब एक साथ खेलने से इंकार कर दिया तब मिक्स लबल खेलने के पेश को एक पार्टनर चाहिए था और उन्होंने सान्या को चुना था लेकिन महिश भूपती के साथ सान्या का खेलना त्या था फिर टैनिस असोशिएशन ने पेश की बात मानी और सान्या को पेश के साथ खेलने को कहा गया था लेकिन महिश भूपती के साथ सान्या का खेलना त्य अब दोस्तों ये तो हम सब जानते ही हैं कि अगर कोई फेमस होता है तो दुनिया उसके पीछे हाथ दोकर पड़ जाती है और ऐसा ही कुछ काम एक टीवी न्यूस चैनल वालों ने किया इस चैनल ने आरोप लगाया कि सान्या ने मैच के दोरान तिरंगे जंडे का अपमान कि हुआ है लेकिन सान्या ने चैनल की इस आरप को खारिच किया और बात में पता चला कि जंडा उनके टेबल पर था ही नहीं बलखी कहीं और था फोटो ऐसी ली गई थी कि ऐसा लगे कि जंडा पैर के सामने रखा हुआ है तो दोस्तों आपको भी सान्या मिर्जा का खेलना प ताइब